जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आइए श्री नवग्रह स्तोत्र का पाठ श्रवण करते हैं। जो भी भक्त प्रत्येक दिन सुबह या शाम के वक्त, दिन या रात्रि में इस नवग्रह स्तोत्र का पाठ करते हैं या श्रवण करते हैं तो नवग्रह देवता की कृपा से व्यक्ति के सभी प्रकार के विघ्न और बाधाएं दूर होती हैं तथा नवग्रह देवता की कृपा से सभी प्रकार के सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो आइए श्री नवग्रह स्तोत्र का पाठ श्रवण करते हैं। तो बोलिए प्रेम से नवग्रह देवता की जय। ओम जपाकुसुम शंकाशम काश्यपेयं महादुतिं तमोरिं सर्वपापघ्नं प्रणतोष्मि दिवाकरं दधे शङ्खतुषाराभं क्षीरोदार्णवसम्भवं नमामि शशिनं सोमं शम्भोरमुकुटभूषणं धरणीगर्भसम्भूतं विद्युतकान्ति समप्रभं कुमारं शक्तिहस्तं तं मङ्गलं प्रणमाम्यहं। प्रियङ्गुकलिकाश्यामं रूपेण प्रतिमं बुधं सौम्यं सौम्यगुणोपेतं तं बुधं प्रणमाम्यहं। देवानां च ऋषीणां च गुरुं काञ्चनसन्निभं बुद्धिभूतं त्रिलोकेशं तं नमामि बृहस्पतिं। हेमकुन्दमृणालाभं दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्रप्रवक्तारं भार्गवं प्रणमाम्यहं। नीलाञ्जनसमाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामार्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम्। अर्धकायं महावीर्यं चन्द्रादित्यविमर्दनं सिंहिकागर्भसम्भूतं तं राहुं प्रणमाम्यहं। पलाशपुष्पसङ्काशं तारकाग्रहमस्तकं रौद्रं रौद्रात्मकं घोरं तं केतुं प्रणमाम्यहम्। इति व्यासमुखोद्गीतं यः पठेत् सुसमाहितः दिवा वा यदि वा रात्रौ विघ्नशान्तिर्भविष्यति। नरनारी नृपाणां च भवेद्दुःस्वप्ननाशनम् ऐश्वर्यमतुलं तेषामारोग्यं पुष्टिवर्धनम्। ॐ महर्षि व्यास विरचितं नवग्रह स्तोत्रं संपूर्णम्। तो बोलिए प्रेम से नवग्रह देवता की जय। इसी प्रकार से जो भी भक्त अगर प्रत्येक दिन इस नवग्रह स्तोत्र का दिन या रात्रि के समय सच्ची श्रद्धा के साथ पाठ करे या श्रवण करे तो अवश्य ही नवग्रह देवता की कृपा प्राप्ति होती है, जिससे कि व्यक्ति के सभी प्रकार के विघ्न और बाधाएं दूर होती हैं तथा कुंडली में अगर अनेक प्रकार के दोष भी हो, अगर नवग्रह देवता की कृपा हो तो वो सारे दोष भी समाप्त हो जाते हैं। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं, चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सुखी रहे और स्वस्थ रहे। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।